नमस्कार, मैं vishnu sharma आप सभी का आपके ही अपने चैनल vishnu ATP में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज फिर एक बहुत ही अच्छी story जिसमें आपको बहुत सारे नए नए वर्ड्स की मीनिंग, ग्रामर, वर्ब्स के फॉर्म, पॉजिटिव वर्ब्स, इसके अलावा और भी बहुत सारे छोटी छोटी चीज़ें, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको यहाँ पे सीखने को मिलेगी। टेंसेस तो हर बार आपको यहाँ पे कंप्लीट कराता ही हूँ, कौन सा tense है, कौन सा फॉर्म है वर्ब का, कौन सा अफर्मेटिव है, निगेटिव है, इंटरोगेटिव है, सब चीज़ यहाँ पे क्लियर होता है। story बहुत अच्छी है। story का टाइटल है wisdom of a bride. Wisdom यानी होती है बुद्धिमानी, होशियारी और बुद्धिमानी, ऑफ यानी कि अ ब्राइड यानी एक दुल्हन की बुद्धिमानी। तो चलिए देखिए भाई, एक दुल्हन की जो बुद्धि होती है, विजडम बुद्धि है, है ना, वो क्या है, कैसे है, तो क्या बुद्धिमानी किया उसने, आगे आपको story मिलेगा। राजा है और यहाँ पे क्या हुआ, कैसे हुआ, चलिए स्टार्ट करते हैं। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। थोड़ा सा इसको बहुत ज़्यादा ब्राइट, हाँ ठीक है। वंस अपॉन अ टाइम, ये तो आप सबको याद ही हो गया होगा कि एक समय की बात है। There was a king named Karan Singh in Rajasthan. अभी आप सभी को पता है देयर यदि वॉज वर इज का यूज हो रहा है हेल्पिंग वर्ब का, उसके पहले यदि देयर का यूज हो रहा है तो आप समझ जाइए कि ये आपका इंट्रोडक्टिव वर्ड है, यानी कि यहाँ पे सब्जेक्ट नहीं है तो सब्जेक्ट के जगह हमने देयर का यूज किया, इट देयर इसका यूज किया जाता है, ठीक है। तो वहां था ऐसे नहीं बोलेंगे, ठीक है, केवल था, ये इसे इसका मीनिंग नहीं निकालेंगे। एक राजा है ना, नेम यानी नामक, नाम का, करण सिंह इन राजस्थान, तो राजस्थान में करण सिंह नाम का एक राजा था, बस वहां था ऐसे नहीं, ठीक है। वहां था क्यों बोले, जब राजस्थान नाम दिया हुआ है, जगह दिया हुआ है, तो वहां राजस्थान में था ऐसे तो होगा नहीं, इसलिए देयर का यूज यहाँ पे वहां के लिए नहीं किया जा रहा है। और बाकी कहीं पे यूज होता है बीच में, लास्ट में, या हेल्पिंग वर्ब नहीं है तो आप समझ जाएंगे देयर यानी वहां। यहाँ तक क्लियर हो गया। करण सिंह नाम का एक राजा राजस्थान में रहता था, एक समय की बात है। His state was small but prosperous. His state, उसका स्टेट यानी होता है राज्य, है ना, उसका राज्य वॉज यानी था, स्मॉल छोटा था, बट लेकिन प्रॉस्परस, प्रॉस्परस यानी होता है समृद्ध, है ना, जो फला फूला हो, भले छोटा सा जगह है लेकिन फला फूला है, हर चीज है वहां पे। जैसे कि हमारा जो छत्तीसगढ़ है तो छोटा सा राज्य है, बहुत बड़ा राज्य नहीं है, लेकिन सब चीज़ है यहाँ पे, है ना, स्टील प्लांट से लेके खनिज संपदा से लेके हर एक चीज़ उपलब्ध है। ऐसे बहुत सारे आपके भी राज्य होंगे, जो भी है छोटा है लेकिन समृद्ध है, धान का कटोरा कहते हैं इसे। The king was very ambitious. The king Raja, was था, वेरी यानी बहुत, एम्बिशियस, एम्बिशियस का मतलब क्या होता है, महत्वाकांक्षी। अब इसे जो हिंदी नहीं समझ पा, बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा लालसा, उसके माने बहुत ज्यादा इच्छा थी कि ये कर लूं, वो कर लूं, ये मिल जाए, उसे महत्वाकांक्षी कहते हैं।
He was not satisfied with small state, he was वह था, नॉट नहीं, सेटिस्फाइड यानी संतुष्ट, वह संतुष्ट नहीं था, विथ यानी से, हिज स्मॉल स्टेट अपने छोटे से राज्य से संतुष्ट नहीं था, यानी उसका मन नहीं था, मन नहीं भरा कि अरे छोटा सा राज्य है इतने में संतुष्टि बोलते हैं ना कि नहीं यार ठीक है छोटा सा राज्य क्या है सब चीज तो है, नहीं संतुष्ट नहीं था। देयरफॉर इसलिए he decided to expand his state, he decided उसने डिसाइडेड क्या किया, उसने फैसला लिया, टू एक्सपैंड, ठीक है, इसे एक्सपैंड, एक्सपैंड ही पढ़ा नहीं पढ़ा ध्यान नहीं आ रहा है, एक्सपैंड यानी होता है बढ़ाना, विस्तार करना, है ना, उसे एक्सपैंड कहते हैं। तो वो क्या करना चाहता था, उसने फैसला लिया विस्तार करने का, बढ़ाने का, हिज स्टेट अपने राज्य को। राज्य को कैसे बढ़ाएँगे, खींचताएंगे नहीं, अगल बगल वाले राज्य पे हमला बोलो और क्या करो, उस राज्य को बढ़ाते जाओ, ऐसे एक्सपैंड मतलब बढ़ाना। ही रिकॉग्नाइज्ड हिज आर्मी, है ना, उसने क्या रिकॉग्नाइज्ड हिज आर्मी, अपने आर्मी को उसने क्या किया, सॉरी ये है आपका रीऑर्गेनाइज्ड है, रिकॉग्नाइज मैंने धोखे से ऐसे इसे सेम ऐसे लगा, मोबाइल में देख रहा हूँ, छोटा दिख रहा है मोबाइल में तो उतना अच्छे समझ नहीं आ रहा है। ये आपका रीऑर्गेनाइज, देखिए री अलग अलग जैसे मैंने पढ़ना चाहिए, री ऑर्ग है ना, नाइज्ड, इस प्रकार से यदि <clears throat> आई ए ई आई ओ यू के एक लेटर के बाद ई हो तो हम आई है तो आई पढ़ते, यू है तो यू पढ़ते, ए है तो ए पढ़ते, तो ये सब आप जानेंगे। तो रिकॉग्नाइज का मतलब, सॉरी रीऑर्गेनाइज का मतलब क्या होता है, पुनर्गठित करना। अब आप बोल रहे हो सर रिकॉग्नाइज बार बार आपके मुंह से निकल गया, उसका भी मतलब बता दीजिए, उसका मतलब होता है पहचान करना, है ना, लेकिन रीऑर्गेनाइज का मतलब होता है पुनर्गठित करना, फिर से इकट्ठा करना। हिज आर्मी अपनी सेना को फिर से इकट्ठा किया, and became a powerful king, और बिकेम हो गया, बन गया को बिकेम बोलते हैं, अ पावरफुल एक शक्तिशाली किंग राजा, और एक शक्तिशाली राजा, सॉरी शक्तिशाली राजा बन गया वो। एज इट हैपेंस जनरली, तो यहां पे देखिए एज जैसा, इट हैपेंस ऐसा होता है, जनरली का मतलब होता है सामान्य तौर पे, है ना, जैसा कि आमतौर पे होता है। The success of some people, the success यानी जो सफलता, ऑफ यानी कि सम पीपल कुछ लोगों को सफलता, गोज चली जाती है, ठीक है, टू देयर हेड्स उनके हेड्स यानी सिरों पर। तो हम इसको क्या बोल सकते हैं, सिर पर चली जाती है, सिर पर चढ़ जाती है, ऐसे बोल सकते हैं। तो कई बार अक्सर ऐसा होता है कि जो सफलता होती है वो लोगों के सर चढ़ जाती है, ऐसे बोल सकते हैं, ठीक है। Karan Singh also felt proud of his power, तो करण सिंह भी फेल्ट उसे, है ना, लगा, एहसास हुआ, प्राउड, फेल्ट प्राउड यानी उसे भी गर्व हुआ ऑफ हिज पावर, अपनी शक्ति पर, उसे भी अपने शक्ति पर गर्व हुआ, अरे इतना शक्तिशाली हूं मैं, तो उसके सिर पे जो सफलता था वो चढ़ गया, अहंकार आ गया, घमंड आ गया। He would pass unnecessary orders every now and then. He would pass किया करता था, बोले सर विल की जगह वुड का यूज होता है, गागेगी, लेकिन वुड का एक यूज और होता है, पास्ट में आप क्या किया करते हैं, जैसे, जैसे यूज टू का यूज करते हैं ना, वैसे ही वुड का भी यूज किया करते हैं। तो ही वुड पास, पास किया करता था, पास करना यानी होता है पारित करना, प्रेषित करना, है ना। अननेसेसरी अनावश्यक, नेसेसरी यानी आवश्यक, अननेसेसरी यानी अनावश्यक, ऑर्डर्स आदेशों को, एवरी नाउ एंड देन, इसका मतलब क्या हो गया, एवरी नाउ एंड देन मतलब जब कभी, जब कभी भी वो बिना मतलब के आदेशों को पास कर देता था, जो मर्जी उसके मन में आदेश आता था, ऐसे कर दो वैसे कर दो, वो पास कर देता था, आगे बढ़ा देता था, पारित कर देता, ये करना है आपको। वंस एक बार, some merchants came to his kingdom, कुछ व्यापारी, केम आए, कम केम कम, तो वर्ब का सेकंड फॉर्म केम का यूज किया गया है, सब्जेक्ट के बाद वर्ब का सेकंड फॉर्म यानी पास्ट सिंपल टेंस, है ना, गया, खाया, लिया, दिया, इस टाइप से यूज होता है। तो कम का केम हो गया, आया, है ना, आए। कुछ व्यापारी आए, टू कहाँ आए, किसके पास आए, टू प्रीपोजिशन का यूज करते हैं। हिज किंगडम उसके राज्य में आए, फ्रॉम यानी से, श्रीनगर, श्रीनगर से आए, टू सेल बेचने के लिए, टू ईट खाने के लिए, टू रन दौड़ने के लिए, टू ड्रिंक पीने के लिए, ऐसे भी यूज करते टू के साथ, ठीक है। सैफ्रॉन एंड वॉलनट, सैफ्रॉन यानी केसर, केसर आप सभी को पता है, एंड वॉलनट, वॉलनट भी बहुत से लोगों को पता होगा, अखरोट को वॉलनट कहते हैं, अखरोट को क्या कहते हैं वो तो नहीं आप जान रहे हो, है ना, walnut. They wanted to sell these item to the king, they wanted वे चाहते थे, वांट का वांटेड हो गया, तो वे चाहते थे, टू सेल बेचना, दीज आइटम्स इन सामग्रियों को, इन सामानों को। अब क्योंकि बहुत सारे सामान हैं हमारे पास में है तो हम दीज का यूज करते हैं, एक सामान हमारे पास में है तो दिस का यूज करते हैं, बहुत सारे सामान हमसे दूर में है तो दोज का यूज करते हैं, और एक चीज हमसे दूर में है तो हम दैट का यूज करते हैं, ये आपने सीखा होगा। These items to the king, राजा को ये सभी सामान वो बेचना चाहता था। When the king came to know, जब द किंग राजा को केम टू नो का पता मतलब क्या होता है, केम टू यानी पता चला, केम टू नो यानी पता चला। नहीं तो बहुत से लोग कैसे मतलब केम आया, टू नो जानना, आया जानना, नहीं। जब आप स्टोरी वगैरह हम ऐसे समझाते हैं तो आपको पता चलता है अच्छा इसे ऐसे कहा जाता है, फिर आप हमेशा याद भी रखते हैं, ठीक है। तो केम टू नो का मतलब होता है उसे पता चला, अबाउट यानी के बारे में, दिस यानी इसके, इसके बारे में राजा को पता चला कि भाई वो बेचना चाहता है। ही बिहेव्ड, और उसने क्या बिहेव्ड यानी बर्ताव किया, बिहेव का बिहेव्ड बर्ताव किया, क्या बर्ताव किया उसने, विमसकली, ठीक है, देखिए विमसकली, तो, तो यहाँ पे आप विमसकली का मतलब क्या होता है कि विमशकली, विमशकली का मतलब होता है आ, क्या बोलना चाहिए, अपने, अपने हिसाब से, अपने मन मर्जी से। विमशकली यानी होता है अपने मन मर्जी, है ना। तो मन मर्जी ढंग से उसने बर्ताव किया, जो मन में आएगा करूँगा, तुम लोगों ने ये सब करते ना वैसी। ही परचेज्ड, उसने, वह भी होता ही है ना, उसने के लिए भी यूज करते। परचेज्ड खरीदा, परचेज का सेकंड परचेज खरीदा, ऑल सैफरॉन एंड वॉलनट, सभी केसर और अखरोट को, and paid a big price, paid भुगतान किया, अ बिग प्राइस यानी बहुत बड़ी कीमत, उसे भुगतान कर दिया। देयर आफ्टर, <clears throat> उसके बाद, ही ordered the servants to throw them in a pit, ठीक है, उसने क्या किया, उसने आदेश दिया, ऑर्डर का ऑर्डर सेकंड फॉर्म, उसने आदेश दिया सर्वेंट्स नौकरों को, टू थ्रो फेंकने के लिए, थ्रो यानी फेंकना, देम यानी उन्हें, किन्हें, वो जो केसर और अखरोट खरीदा था उसे फेंकने का आदेश दे दिया। इन अ पिट, पिट यानी क्या आता है, गड्ढे में, बोला गड्ढे में फेंक दो इसको। सोचिए उतना महँगा केसर और अखरोट यहाँ खरीदने को नहीं मिल रहा है। दे वर सरप्राइज्ड, वे थे सरप्राइज यानी हैरान, वे हैरान थे, आश्चर्यचकित थे। बट लेकिन, कुड डू, कुड यानी सके, डू यानी करना, है ना, नथिंग, नथिंग यानी कुछ भी नहीं, देखना नथिंग होगा ये नथिंग, लेकिन कुछ भी नहीं कर सके, कुछ भी नहीं कर सके। Except carrying out the king's order, except यानी के बजाय, किसके बजाय, carrying out the king's order, राजा के आदेश को मानने के बजाय कुछ भी और नहीं कर सके, तो उसके बजाय के लिए हम एक्सेप्ट का यूज करते हैं। क्लियर है? तो क्या करते बेचारा वो, तो जो राजा बोले करेंगे। द गॉडेस ऑफ वेल्थ, अब ये देखिए स्टोरी में थोड़ा ट्विस्ट आ रहा है। द गॉडेस ऑफ, गॉडेस यानी होती है देवी, गॉड देवता, गॉडेस देवी, और वेल्थ, वेल्थ यानी होती है संपत्ति, धन की देवी। गॉट एंग्री, क्रोधित हुई, विद द किंग, राजा से गुस्सा हो गई। कौन है पता है आपको? वेल्थ, गॉडेस ऑफ वेल्थ माता लक्ष्मी है ना। For misusing the wealth, misusing यानी क्या आता है, दुरुपयोग, बेकार खराब उपयोग से मिसयूजिंग बोलते हैं, धन का दुरुपयोग से, एंड मनी है ना, धन और जो, जो उसके पैसा, पैसा था उसके पास, रुपए थे उसकी, है ना, खराब उपयोग जो उसने किया, मिसयूज किया, उससे बहुत ज्यादा नाराज हो गई दुरुपयोग से। She wanted to teach a lesson to the king, she wanted वह चाहती थी, टू टीच सिखाना, अ लेसन एक सबक, टू द किंग राजा को एक सबक सिखाना चाहती थी।
सच इतना अब्सर्ड बिहेवियर्स, अब यहाँ पे हम देख रहे हैं एक और नया वर्ड आ गया अब्सर्ड, सॉरी मोबाइल अब्सर्ड का मतलब क्या होता है, अ, जैसे हम बोल सकते हैं मतलब बहुत ज्यादा बेतुका, अब्सर्ड यानी बेतुका, एकदम बेकार, बेतुका, मूर्खतापूर्ण बिहेवियर्स, बर्ताव को ऑफ द किंग राजा के, है ना, kept on increasing, kept on यानी रहा, क्या इंक्रीजिंग बढ़ता रहा, तो उसका जो बेत-, बेतुका जो बर्ताव था ना, इस टाइप का बेकार बर्ताव, वो हमेशा लगातार क्या बढ़ता ही रहा। ही वेस्टेड, और उसने क्या किया, बर्बाद किया ऑल हिज वेल्थ, अपने सभी धन को, इन गैम्बलिंग, गैम्बल पता है जुआ, गैम्बलिंग जुआ है, एंड ड्रिंकिंग वाइन, शराब पीना है, शराब पीकर जुआ खेलकर उसने पूरा संपत्ति को बर्बाद कर दिया। He even lost his kingdom, he even, even यानी होता है भी, है ना, उसने क्या कर दिया, अपने राज्य को भी खो दिया, लॉस्ट यानी खो देना, इन गैम्बलिंग जुए में क्या कर दिया, अपने राज्य को भी हार गया, राज्य को भी खो दिया। He had to leave his kingdom, he had to, had to का यूज आपको पता है, उसे करना पड़ा, यहीं पे हैव टू या हैज टू होता तो करना पड़ता है या करना है, विल हैव टू होता तो करना पड़ेगा, है ना, इस टाइप का यूज करते हैं। ही हैड टू लीव, उसे छोड़ना पड़ा, तो हैव टू हो, हैज टू हो, हैव टू हो, विल हैव टू हो, सबके साथ हम वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं, कोई सोचने नहीं, ऐसे नहीं कि हैड लग गया तो सर वर्ब का थर्ड फॉर्म लग, कंफ्यूज नहीं होना। यदि हैड टू आ रहा है, टू आ रहा है साथ में, हैव टू हैज टू आ रहा है, विल हैव टू आ रहा है, तो वर्ब का थर्ड फॉर्म ही रहे, सॉरी फर्स्ट फॉर्म ही रहेगा। हैड या हैव देके मत सोचिए कि भाई परफेक्ट tense में थर्ड फॉर्म होता है, नहीं नहीं, फर्स्ट फॉर्म ही। जैसे मैं बोलूंगा ही हैड टू रन, उसे दौड़ना पड़ा, ही हैड टू ईट, उसे खाना पड़ा, मैं ईटन वीटन नहीं बोल रहा हूँ, फर्स्ट फॉर्म यूज कर रहा हूँ। तो उसे छोड़ना पड़ा हिज किंगडम, अपना राज्य, विथ हिज सन, अपने बेटे के साथ, अभय, अभया ऐसे लिखा है, अभय ए जोड़ देते हैं, रामा कृष्णा वैसे, लेकिन अभय पढ़ते हैं। एंड हिज वाइफ नंदनी, और उसकी पत्नी नंदनी, यानी उसका बेटा का नाम अभय था, उसकी बहू का नाम नंदनी था। तो दोनों के साथ क्या करेगा, सब तो खो डाला था, अब तो जाना ही पड़ता उसे, तो राज्य को छोड़ के उनके साथ चला गया। They went to live in another state, they went वे गए, टू लिव रहने के लिए, ये लिव यानी रहना और ये लीव यानी होता है छोड़ना, लिव लीव, ठीक है, दोनों में अंतर है। इन अनदर स्टेट, दूसरे राज्य में चले गए रहने के लिए। ही मेड अ हट, और उसने बनाया, मेक का मेड हो गया अ हट, एक झोपड़ी बनाई, आउटसाइड यानी द सिटी, शहर के बाहर, आउटसाइड बोलते हैं। एंड डिसाइडेड, और फैसला लिया, to test his fate, test यानी परीक्षा लेने की, हिज फेट अपने भाग्य, अपने भाग्य की परीक्षा लेने का सोचा कि चलो भाग्य को आजमाया जाए। फेट यानी होता है भाग्य, ठीक है। Both the king and his son, दोनों, बोथ हैं दोनों, राजा और उसका बेटा, स्टार्टेड शुरू किया, वर्किंग हार्ड, कड़ी मेहनत करनी शुरू कर दी। अब समझ आ गया उसको, अरे बाप रे, तो अब तो कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, तो कड़ी मेहनत शुरू कर दी।
They would do different work like hammering the stone. They would do, उन्होंने है ना किया, है ना, वो क्या करते थे, क्या किया करते थे, डिफरेंट वर्क, अलग अलग काम, वर्क लाइक जैसे हैमरिंग यानी हथौड़ा चलाना, द स्टोन यानी पत्थर पर हथौड़ा चलाना, एंड कैरिंग द लोड यानी वजन ढोना, एंड लगेज सामान और बोझ को ढोना शुरू कर दिया उन्होंने, मजदूर वाले काम शुरू कर दिया। बट लेकिन the daughter in law, daughter जैसे इन लॉ जुड़ गया मतलब समझ लीजिए ससुराल वाली बात हो रही है। डॉटर इन लॉ का मतलब इसका है, डॉटर ने बेटी होती, इन लॉ जुड़ गया यानी ससुराल की बेटी को हम क्या बोलेंगे, बहू। लेकिन जो उसकी बहू थी ऑफ द किंग, राजा की बहू, वॉज यानी थी, वेरी यानी बहुत, देखिए पत्थर उत्थर तोड़ रहे हैं और करो घमंड, ये माइक का वायर आ गया था मेरा। <clears throat> उसके बाद देखिए आ, क्या बताया इससे पहले, daughter in law of the king was very intelligent. Intelligent का मतलब होता है बहुत ही ज्यादा बुद्धिमान थी, समझदार थी, होशियार थी, बहुत सारा यूज होता है। She was passing her days patiently. She was passing, तो वॉज जब वर्ब के साथ आईएनजी फॉर्म तो रहा था, रही थी, पास्ट कंटिन्यूअस tense. वो गुजार रही थी हर डेज अपने दिनों को पेशेंसली, तो पेशेंसली यानी क्या होता है, पेशेंस, धैर्यता पूर्णक, सॉरी धैर्यता पूर्वक, तो धीरज से जिसे कहते हैं, एकदम आराम धीरज से अपना दिन गुजार रही थी। She was maintaining the house very well, और वो क्या कर रही थी, मेंटेनिंग यानी व्यवस्था करना, प्रबंधन करना, प्रबंध करना, मेंटेन करना, है ना। तो वो बहुत अच्छे तरीके से घर की है ना व्यवस्था कर रही थी, वेरी वेल, बहुत अच्छे तरीके से। She had asked her husband, और उसने क्या किया, हैड आस्क्ड, तो ये हैड के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म, हैड टू नहीं है ना, हैड है तो हम वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाएँगे, सेकंड भी आस्क्ड होता है, थर्ड भी आस्क्ड। तो हैड के साथ वर्ब का थर्ड मतलब पास्ट परफेक्ट है, दिया, लिया, चुका था, चुकी थी, इस प्रकार से। शी हैड आस्क्ड, उसने पूछा, हर हस्बैंड अपने, अपने पति से, and father in law to bring something और द बिसाइड, नहीं, अब यहाँ पे देखिए आस्क्ड का दो यूज होता है, यहाँ पे पूछ नहीं रही है, क्वेश्चन मार्क कहीं पे नहीं है। आस्क का एक और यूज होता है किसी को कुछ काम करने के लिए कहना, चाहे आप जोर दे के कहो, चाहे विनती कर, आस्क करना, किसी को कुछ काम करने कहना। तो शी हैड आस्क्ड, उसने कहा था, हर हस्बैंड अपने पति को और ससुर को, टू ब्रिंग लाने के लिए, समथिंग कुछ भी, और या the other besides their daily evening, daily evening, ठीक है। तो बोले कि भाई कि उसे कुछ ना कुछ क्या करना है, कोई भी वस्तु अपने जो daily evening, sorry daily earning, देखिए आज क्या हो जा रहा है पता नहीं, मैं कुछ ना कुछ गलत पढ़ रहा हूँ, लेकिन वो तो अच्छी बात है कि बाद में मैं देख भी पा रहा हूँ। अर्निंग यानी होती है जो कमाई, जो डेली अर्निंग है, रोज की कमाई से आपको कुछ ना कुछ लाना ही है।
ठीक है, क्लियर हो गया। अब यहाँ पे देखते हैं आगे, ये बिसाइड्स का नहीं बताया था क्या? बिसाइड्स, बिसाइड्स का मतलब है इसके अलावा, इसके अतिरिक्त, इसके साथ ही साथ, ऐसे, ठीक है, कुछ ना कुछ इसके साथ आपको रोज की कमाई में लाना है। सो, इसलिए दे यूज टू, देखिए यहाँ पे यूज टू का यूज हो रहा है, किया करते थे, कुछ पास का अपना बताते हैं ना, ऐसे काम में है ना, आई यूज टू प्ले क्रिकेट, मैं क्रिकेट खेला करता था, आई यूज टू रन, मैं दौड़ा करता था, आई यूज टू डांस, मैं नाचा करता था। यहाँ पर भी ध्यान देंगे यूज टू के साथ भी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म में लगता है। ब्रिंग यानी लाना, वे लाया करते थे द थिंग, चीजों को, वॉट एवर यानी जो कुछ भी, दे फाउंड उन्हें मिलता था, फाउंड फाइंड का फाउंड, जो कुछ भी उन्हें मिलता था वो उसे लाया करते थे। ऑन देयर वे, ऑन यानी पर, देयर यानी उनके, अपने के लिए भी यूज करते हैं, वे यानी रास्ता, है ना, तो उनके रास्ते पर जो कुछ भी उन्हें मिलता था, टू होम, घर के रास्ते पे जो कुछ भी मिलता था उसे लाया करते थे। सच एज स्टोन, जैसे कि, सच एज यानी जैसे कि पत्थर, लकड़ी, ब्रिक्स यानी होता है ईंट, ई टी सी एसेट्रा इत्यादि को ई टी सी बोलते हैं, एसेट्रा एक्चुअल में होता है। तो ईंट हो गया, लकड़ी हो गया, पत्थर, इस प्रकार की को लाते थे, जो मर्जी हो लाते थे वो लोग। वन डे, एक दिन, they brought a dead snake, उन्होंने लाया अ डेड स्नेक, एक मरा हुआ सांप ले आया। उन्हें लगा होगा कि रस्सी वस्सी है तो मरा हुआ सांप को पकड़ के ले आए। And threw it on the roof of the hut. Threw, threw क्या है? थ्रो, थ्रो यानी फेंकना, उसका सेकंड फॉर्म थ्रू, तो क्या हो जाएगा? फेंका। सांप को ले आया और फेंका, इट यानी उसे, ऑन यानी पर, द रूफ छत पर फेंका, ऑफ द हट झोपड़ी के छत पर फेंका। व्हेन नंदनी वाज स्टैंडिंग, जब नंदनी खड़ी हुई थी, आउटसाइड यानी बाहर, इन द मॉर्निंग, तो खड़ी रही थी नहीं बोलोगे, खड़ी हुई थी, है तो कंटिन्यूअस tense ही है, काम पूरा नहीं हुआ है, लेकिन हम इसे रहा था रही थी नहीं पढ़ रहे, खड़ी हुई थी ऐसे यूज कर रहे, बाकी है आपका वही है पास्ट कंटिन्यूअस tense. इन द मॉर्निंग है ना, बाहर जब वो धूप, बाहर सुबह को जब वो बाहर खड़ी हुई थी, अ काइट ड्रॉप अ नेकलेस, एक काइट ने, चील है ना, ड्रॉप्ड गिराया, अ नेकलेस गहने को, ऑन द रूफ छत पर, and picked up the dead snake और मरे हुए सांप को उठाकर ले गया। एक इस टाइप की कहानी और थी लेकिन ये थोड़ा अलग है, है ना। और उसने क्या किया, मरे हुए सांप को उठा के ले गया, क्योंकि भाई उसको नेकलेस से क्या मतलब है, नेकलेस को पकड़ा हुआ था जो भी होगा, बोला नेकलेस मेरे क्या काम, नेकलेस छोड़ के डेड मरे हुए सांप को उठा लिया। अब वो कहाँ पे आ गया, उनके छत में आ गया। Nandini took the necklace, Nandini ने गहने को लिया, टेक का टुक हो गया, ले लिया। इन हर पोजीशन, पोजीशन यानी क्या होता है, अधिकार, अपने अधिकार में ले लिया। व्हेन हर हस्बैंड, जब उसके पति, पति रिटर्न लौटा, फ्रॉम हिज वर्क अपने काम से लौटा, ही टोल्ड हिज वाइफ, उसने कहा, टेल का टोल्ड हो गया सेकंड फॉर्म, हिज वाइफ अपनी पत्नी से कहा, दैट की the necklace of the queen was lost, the necklace of the queen यानी रानी की नेकलेस यानी रानी का जो हार है वो क्या हो चुका है, खो चुका है।
लॉस्ट खो गया, and a good reward would be given to one who would find it. और गुड रिवॉर्ड यानी बहुत अच्छा इनाम, वुड बी गिवन दिया जाएगा, टू वन हु, वन यानी उसे, है ना, वन यानी कोई के लिए भी यूज करते हैं, है ना, उस हु वुड फाइंड इट जो उसे ढूंढेगा। तो विल के जगह वुड का भी यूज किया गया है। पास्ट की स्टोरी में, पास्ट की बात में, फ्यूचर की बात करते हैं ना, तो हम वहां विल की जगह वुड का भी यूज करते हैं। और एक वुड का यूज आपको पहले बता दिया, ऐसे किया करता था। क्लियर है? बोला भी उसे बहुत ही अच्छा इनाम दिया जाएगा यदि जो कोई रानी के नेकलेस को, हार को वापस करेगा। नंदनी रियलाइज, नंदनी को एहसास हुआ दैट की the necklace in her possession could belong to the queen, है ना, ये जो उसके अधिकार में जो नेकलेस है, कुड यानी सकता था, क्या बिलोंग यानी संबंधित हो सकता था टू द क्वीन, यानी वो रानी का हो सकता है। उसे लगा कि हाँ ये रानी का हो सकता है, इतना महंगा नेकलेस तो शायद ही कोई पहनेगा, रानी का हो सकता है। तो बिलोंग यानी होता है किसी से संबंधित होना, किसी का होना। शी डिसाइडेड टू गो, उसने फैसला किया, टू गो यानी जाने का, टू द पैलेस महल में, महल, टू रिटर्न लौटाने के लिए, द नेकलेस उस हार को लौटाने के लिए वो फैसला ली कि मैं जाऊंगी। नेक्स्ट डे अगले दिन, Nandini went to the palace, Nandini went यानी गई, गो वेंट गॉन, तो वेंट का यूज करेंगे पास्ट simple tense, कहाँ गई तो टू का यूज करेंगे। द पैलेस, पैलेस यानी महल, प्लेस यानी जगह, पैलेस यानी महल। बहुत से लोग कंफ्यूज हो जाते हैं प्लेस और पैलेस में। महल गई, विथ यानी साथ में, हर यानी अपने, उसके, ऐसे यूज कर, उसके होता है लेकिन हम अपने के लिए भी यूज करते हैं। ये देखिए लक्ष्मी माता, जय हो लक्ष्मी माता, सबको धन संपत्ति दीजिए। हर हस्बैंड अपने पति के साथ, हर हस्बैंड क्यों बोले, पति तो पुल्लिंग है तो हिज हस्बैंड आना चाहिए, नहीं, अब वो लड़की के लिए बात कर रहे हैं, उसका उसकी, तो चाहे उसका हर हस्बैंड हो, हर मदर हो, हर फादर हो, हर सिस्टर हो, हर ब्रदर हो, कुछ भी हो, हम हर का यूज करेंगे उसका, उसका उसके लिए। ये मत सोचिए कि हस्बैंड लिखा है तो हिज हस्बैंड कर देंगे, और मान लीजिए वाइफ है तो हर वाइफ का, ऐसे नहीं होगा, वाइफ की वाइफ तो नहीं होगी। And gave the necklace to the queen, और दिया, गिव का गेव हो गया, गिव यानी देना, गेव यानी दिया, नेकलेस हार को टू द क्वीन, रानी को हार दिया, ठीक है, किसे दिया, कहाँ गया, जगह का, तो टू का यूज करते हैं। द क्वीन रिकॉग्नाइज इट, रानी ने रिकॉग्नाइज यानी पहचाना, उस समय बोल रहा था ना बार बार रिऑर्गेनाइज, रिकॉग्नाइज, रिकॉग्नाइज, वो आ ही गया आखिर। रानी ने उसे पहचाना। एंड आस्क्ड नंदनी, और नंदनी से कहा, कुछ कहने करने के लिए बोल रही है, देखिए पूछा नहीं, करने क्या करने के लिए, to ask for anything, ask यानी मांगना है ना, कुछ मांगने के लिए कहा कि भाई कुछ मांगो। नंदनी सेड, नंदनी ने कहा, आई विश, मेरी इच्छा है, दैट की nobody should light lamps on Diwali except me. Nobody यानी कोई भी नहीं, शुड यानी चाहिए, लाइट लैम्प्स यानी दिए जलाने चाहिए, ऑन दिवाली, दिवाली को, एक्सेप्ट मी, एक्सेप्ट यानी होता है अलावा, मी यानी मेरे, मेरे सिवा, मेरे अलावा दिवाली में कोई भी दिया ना जलाए, मैं ये चाहती हूं।
कोई भी दिया नहीं जलाना चाहिए, ये आप मेरे को दे सकते हो। तो बोलो यही चाहिए, पैसा सा नहीं चाहिए। ये अजीब मांग रही है भाई, दिवाली में सबके यहाँ दिया जलता है, ये मांग रही है रानी, किसी के यहाँ दिया नहीं जलना चाहिए, अब क्या करेगी रानी। This strange demand surprise the queen, queen ये जो अजीब मांग थी, स्ट्रेंज यानी अजनबी, अजीब है ना, ये मांग सरप्राइज ने हैरान कर दी, रानी को हैरान कर दिया, ये क्या बात है। But she had to accept it, लेकिन she had to, had to बताना करना पड़ा, क्या करना पड़ा, एक्सेप्ट स्वीकार करना पड़ा, इट यानी उसे, एज क्योंकि, she had promised उसने प्रॉमिस किया था, चुका था, लिया था, दिया था, पास्ट परफेक्ट tense, हैड के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो प्रॉमिस कर चुकी थी या प्रॉमिस किया था, दोनों बोल सकते हैं। प्रॉमिस यानी क्या होता है, वादा, है ना, वादा किया था, वादा कर दी थी भाई, प्राण जाए पर वचन ना जाए, लो चल ठीक है भाई। व्हेन दिवाली केम, जब दिवाली आई, यहाँ पे कम्स होता तो दिवाली आती है ऐसे हो जाता। जब दिवाली आई, देयर वाज टोटल डार्कनेस, पूरी तरीके से अंधेरा था, डार्कनेस यानी अंधेरा, पूरी तरीके से अंधेरा था। Nobody could see anything outside, nobody यानी कुछ भी नहीं, कुड सी दिखता था, देख सकता था, कोई भी नहीं देख सकता था, एनीथिंग आउटसाइड बाहर कुछ भी नहीं देख सकता था। पहले तो बिजली बिजली रहता नहीं था, दिए की बात है, तो नोबडी यानी कोई भी नहीं, कुड सी देख सकता था, कैन सी देख सकता है, कैन का कुड हो जाता है पास्ट tense में। But a lamp was twinkling, लेकिन एक दिया, ट्विंकलिंग यानी चमक रही थी, ट्विंकल यानी टिमटिमाना, टिमटिमा रही थी। In the hut of Nandini, Nandini की झोपड़ी में एक ही दिया टिमटिमा रही थी। When goddess Lakshmi came to the city, जब लक्ष्मी माँ केम टू सिटी है ना, शहर आई, she was surprised, वो हैरान हो गई, टू सी देखकर, no light at all, at all यानी बिल्कुल भी, नो लाइट यानी कहीं भी रोशनी नहीं है, ये देखकर बहुत ज्यादा हैरान हो गई। She went here and there, वो इधर उधर गई, here and there यहां वहां, here and there बोलते, वो यहां वहां गई। But could not see any light, लेकिन could not see नहीं देख सकी, एनी लाइट यानी कोई भी उजाला, कहीं भी कोई भी उजाला नहीं देख सकी। She was worried, वो चिंतित थी, एज क्योंकि, to where to stay at the night of Diwali, to where यानी कहाँ, टू स्टे ठहरा जाए, at the night of Diwali. अब वो बोली कि भाई रात को आखिर कहाँ ठहरा जाए दिवाली में, मैं तो उसी घर जाती हूँ जहां पे है ना पूजा पाठ हो रही है, दिया जल रहे हैं, अब ये तो पूरा अंधकार है, मैं कहाँ जाऊं। एट लास्ट आखिरकार, शी सॉ उसने देखा, तो सी सॉ सीन, तो हमने सॉ का यूज करेंगे सब्जेक्ट के बाद वर्ब का second form, simple tense, past simple tense. She saw उसने देखा, यहीं पे ऐसे होता ना, सी मान लीजिए यहाँ पे हम ऐसे लिखते हैं सीज, एस के जुड़ा ता है ती है इसलिए है ना, सी सीज तो वह देखती है, ऐसे हो जाता है। सी सॉ उसने देखा, द लाइट रोशनी, इन द हट झोपड़ी में, ऑफ नंदिनी, नंदिनी के झोपड़ी में लाइट को देखा, प्रकाश को देखा, एंड वेंट देयर और वहां गई। अब देयर का मतलब निकालेंगे वहां, ऐसे, ठीक है।
But Nandini refuse Lakshmi to enter her house, लेकिन नंदिनी ने मना कर दिया लक्ष्मी को, लक्ष्मी माँ को, टू एंटर, एंटर ने प्रवेश करने के लिए, हर हाउस यानी अपने घर में। द लक्ष्मी सेड, माँ लक्ष्मी ने कहा, देयर इज डार्क, यहाँ अंधेरा है, यहाँ क्या है, ये देखिए अंधेरा है, एवरीवेयर, हर जगह अंधेरा है। Please let me stay here, कृपया लेट मी, लेट मी का यूज हम कब करते हैं, ये आपका पॉजिटिव वर्ब है, मैंने बताया ना पॉजिटिव वर्ब आएगा। मेक भी पॉजिटिव वर्ब होता है, मेक का यूज हम कब करते हैं, जब हम खुद काम नहीं करते, किसी से कोई काम करवाते हैं। लेट मी का यूज कब होता है, जब हम किसी को बोलते हैं, परमिशन मांगते हैं, अरे मुझे ये करने दो, तो हम लेट मी का यूज करते हैं। मैं नहीं कर रहा हूं, मैं दूसरे को बोल रहा हूं मुझे ये काम करने दो, लेट मी। तो जैसे मैं बोलूंगा लेट मी प्ले, मुझे खेलने दो। लेट मी स्लीप, मुझे सोने दो। मैं नहीं बोल रहा मैं सो रहा हूं, मैं, मैं आपसे बोल रहा हूँ, और लेट मी, मुझे सोने दो यार, बहुत हल्ला करो। तो ये लेट मी आपका पॉजिटिव वर्ब होता है, इसके साथ भी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ही लगता है। लेट मी स्टे, स्टे यानी ठहरना, हियर यानी यहाँ, मुझे यहाँ ठहरने दो। नंदनी सेड, नंदनी ने कहा, you have taken our state. तो देखिए अब हैव के साथ take took taken third form लग रहा है, हैड के साथ थर्ड फॉर्म था तो दिया था लिया था, चुका था चुकी थी, हैव के साथ लगे तो दिया है लिया है, चुका है चुकी है, है का फर्क हो जा रहा है। ये आपका है प्रेजेंट परफेक्ट tense. तो यू हैव टेकन, आपने लिया है, टेक का टेकन हो गया, अवर स्टेट हमारे राज्य को, फॉर के लिए, जस्ट अ माइनर मिस्टेक, सिर्फ एक छोटी सी गलती के लिए, and had no mercy on us, had यानी था, नो मर्सी कोई करुणा नहीं थी, ऑन अस हमारे ऊपर, और आपने हमारे ऊपर कोई भी करुणा नहीं दिखाई, कोई भी दया नहीं दिखाई आपने। छोटी सी गलती कारण ऐसे बोल रही है, गलती तो खैर बड़ी थी, अपमान किए थे, बट आपको इतना नहीं करना था। लक्ष्मी सेड, माँ लक्ष्मी ने कहा, लेट मी स्टे, अब आप समझ गए, लेट मी एक बार बता दिया, आप समझ गए ना, मुझे ठहरने दो, हियर टू नाइट, यहाँ आज रात, टू नाइट यानी होता है रात को, आज रात को, एंड आई प्रॉमिस, और मैं प्रॉमिस करती हूँ, ता हूँ ती हूँ, ऐसे ही क्यों लगा, क्योंकि आई यू वी दे के साथ प्रेजेंट सिंपल टेंस में नहीं लगता है, ये प्रेजेंट सिंपल टेंस, यहीं पे ही प्रॉमिसेस ऐसे आता, तब वह प्रॉमिस करता है, करती है, ऐसे आता। मैं वादा करती हूं टू गिव देने का, यू यानी तुम्हें, स्टेट बैक वापस, टू यू तुम्हें, तुम्हारा, योर सॉरी योर है, तुम्हारा, तुम्हें तुम्हारा राज्य वापस करने का मैं वादा करती हूं, वचन देती हूं। नंदनी वेरी हैप्पी, नंदनी बहुत खुश थी, खुश हुई, सॉरी कहाँ था, हाँ, द प्रॉमिस ऑफ लक्ष्मी, यानी कि माता लक्ष्मी की जो, जो वादा था, उसका जो वचन था, मेड किया, मेक का मेड हो गया, देखिए ये भी पॉजिटिव वर्ब है। नंदनी वेरी हैप्पी, नंदनी को बहुत खुश किया, किसने बहुत खुश किया, नंदनी अपने आप खुश नहीं हो रही है, माता लक्ष्मी का जो वचन था उसने नंदनी को खुश किया, नंदनी अपने आप खुश नहीं हो रही है, तो नंदनी को खुश किसने कराया, किसी और ने कराया, माता ने कराया, उसका वचन ने कराया, तो मेक का यूज होता है। लेकिन क्योंकि ये पास्ट, पास्ट tense की बात हो रही है तो मेक का सेकंड फॉर्म मेड का यूज हो गया। यहीं पे आईएनजी फॉर्म वाला होता ना, उसे खुश करा रही थी, इस प्रकार करा रही है, तो मेकिंग ऐसे ही हो जाता, ठीक है। तो माता का वचन ने नंदनी को बहुत खुश किया, खुश कर दिया। एंड she worshipped, और उसने पूजा की, वर्शिप यानी पूजा करना, वर्शिप सेकंड फॉर्म, पूजा की गॉडेस लक्ष्मी, माता लक्ष्मी की, हु स्टेड, जो रुकी थी, एट हर हाउस, उसके घर में, एट का यूज किया गया, छोटे जगह के लिए एट का यूज करते हैं। ड्यूरिंग यानी के दौरान, द नाइट ऑफ दिवाली, दिवाली के रात के दौरान घर में माता लक्ष्मी जो रुकी थी उसका उसने क्या किया, पूजा किया। बताइए, साक्षात माता लक्ष्मी की पूजा कर रही है, और क्या चाहिए। नेक्स्ट डे, अगले दिन, बस इतना बचा है, goddess, sorry, goddess Lakshmi blessed Nandini and left. माता लक्ष्मी ने ब्लेस्ड यानी आशीर्वाद दिया नंदनी को, एंड लेफ्ट और चले गई। सून, जल्दी ही, किंग करण सिंह, राजा Karan Singh, got his lost state, got ने प्राप्त किया, गेट जी ई टी, गेट ने प्राप्त करना, मिलना, उसे का सेकंड गॉट, प्राप्त किया, हिज लॉस्ट स्टेट, अपने खोए हुए राज्य को, बैक यानी वापस, एंड वेंट बैक और वापस गया, देयर यानी वहां, और वापस वहां चला गया। दस, दस यानी इस प्रकार, an intelligent daughter in law, एक बुद्धिमान बहू ने, है ना, एन का यूज क्योंकि, क्योंकि ई का ध्वनि निकल रही है, आई मत देखिए, ई इंटेलिजेंट ऐसे होता है ना, ई अ आ ई ई उ उ ए ए ओ ओ, इसको देखिए, यदि हिंदी में ऐसे आ रहा है तो आप एन का यूज कीजिए। जैसे अम्ब्रेला, अम्ब्रेला ये यू से शुरू होता है, अम्ब्रेला है ना, तो आप यहाँ पे क्या लगाते हो, अम्ब्रेला में एन अम्ब्रेला। लेकिन यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी में भी तो शुरू में यू हो रहा है, लेकिन बोलते कैसे, यूनिवर्सिटी यू बोल रहे हैं ना, तब यहाँ पे अ यूनिवर्सिटी लिखाता है, आप देख लेंगे, एन यूनिवर्सिटी नहीं लिखाता। तो कई लोग बोलते हैं ए ई आई ओ यू, वो गलत रूल है आर्टिकल में, आप हिंदी को देखिए। तो बहुत ही एक इस प्रकार एक बुद्धिमान बहू ने, ऑफ द किंग, राजा की बहू ने, was able to get the lost kingdom back with all respect and dignity, है ना। तो पूरे सम्मान और डिग्निटी यानी क्या होता है, उसका जो महिमा जो होती है, है ना, जो गरिमा, मर्यादा, डिग्निटी, शान, उर्दू में शान, है ना, पूरे सम्मान और गरिमा के साथ उसने क्या किया, राजा को उसको, है ना, क्या कि एबल, सक्षम हुआ, समर्थ ही, गेट द लॉस्ट किंगडम, राजा के खोए हुए राज्य को वापस लौटाने में पूरे सम्मान के साथ, शान के साथ। इट इज बिलीव्ड, ये माना जाता है, दैट की गॉडेस लक्ष्मी स्टेज, माता लक्ष्मी रहती है। अब देखिए एस या ई एस क्यों लगा है, वर्ब का थर्ड, सॉरी ये थर्ड पर्सन माना गया, अन्य, अन्य पर, अन्य व्यक्ति, तो फिर हम एस या ई एस लगाते हैं। यहीं पे आई you we दे रहता है तो I stay, you stay, we stay ऐसे हो जाता।
माता लक्ष्मी ठहरती है इन द हाउस, घर में, विच जिसमें इज है वेल लिट, बहुत अच्छा लिट, लाइट का लिट है ना, on the day of Diwali, बहुत अच्छे तरीके से जहां पे रोशनी होती है दिवाली के दिन, वहां पे माता लक्ष्मी रुकती है। पीपल कीप द लैम्प्स, लोग कीप यानी रखते हैं, लैम्प्स लिट, दिए जलाए रखते हैं। द होल नाइट, पूरी रात, होल डब्ल्यू साइलेंट होता है, केवल होल ऐसे पढ़ेंगे, डब्ल्यू को नहीं पढ़ते हैं लेकिन लिखते जरूर हैं। पूरी रात, होल फैमिली पूरा परिवार, होल वर्ल्ड पूरी दुनिया, ऐसे यूज करते हैं, ठीक है। पूरी रात दिए जलाए रखते हैं। They also keep their doors open, they also keep वे रखते हैं भी, ऑल्सो ने भी, देयर डोर्स अपने घरों को, देयर है ना उनके भी होता है, अपने के लिए भी यूज करते हैं, ओपन यानी खुले, वे अपने दरवाजों को, सॉरी डोर्स, दरवाजों को भी खुला रखते हैं उस रात की माता लक्ष्मी आए भाई वापस ना लौट जाए। आजकल दरवाजा खुला रखोगे तो माता लक्ष्मी आए ना आए, चोर वोर तो पक्का आ जाएंगे, कलयुग है। लेकिन मन से आप मानेंगे तो भगवान सब जगह, आप जिस भगवान को भी मानते हैं दिल से पुकारिए, सच्चे मन से, बिना किसी स्वार्थ से, तो जरूर आपको माता जी आएंगी। आप जिस भगवान को मानते हैं आपके पास आएंगे, दर्शन दे ना दे लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से आपके बिगड़े काम को बनाते जरूर हैं, ये आपको मानना ही होगा। तो ये थी भाई, सॉरी ये थी आज की स्टोरी। और आपने देखा कि हर एक वर्ड, हर एक वर्ड की मैंने यहाँ पे ऑन यानी जैसे पर, अस यानी हमारे, मर्सी ऑन अस हम पर, है ना, इस प्रकार से हम पर, करुणा नहीं दिखाया, हर एक चीज़ का आपको मीनिंग बताया हूँ। बहुत से लोगों ने कहा सर आप जो जो इंपॉर्टेंट वर्ड बताते हैं उसको बता दीजिए, तो मैं दोबारा बताऊंगा तो फिर वही टाइम हो जाएगा। तो जहां पर इंपॉर्टेंट वर्ड आपको लगता है, मुझे नहीं पता, मेरे लिए तो मैं सोच रहा हूँ कि मेरे लिए तो सब ईजी है, क्योंकि मुझे जितना आता है, ऐसे घमंड वाली बात नहीं है, मतलब मैंने इतनी ज़्यादा प्रैक्टिस कर ली कि मुझे लगभग लगभग हर एक वर्ड की मीनिंग जितना स्टोरी में था वो मुझे पता था, तो मेरे लिए सब ईजी है। लेकिन हो सकता है बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें 50% आता हो वो ईजी लगता हो, हो सकता है मर्सी मुझे ईजी लग रहा है, किसी को बहुत कठिन लगता हो, किसी एक को सरल लगता हो। तो ये आप लोग के ऊपर डिपेंड करता है कि कौन सा ईजी है कौन सा हार्ड है, ये तो नहीं बोल सकता ना मैं। तो आप लोग अपने हिसाब से, आपको लगता है मर्सी आपको कठिन लग रहा है तो आप मर्सी को लिखिए, अपने उच्चारण को लिखिए। जैसे हम हिंदी में लिख रहे हैं, मान लीजिए हम ऐसे मर्सी लिख दिए, मर्सी, हमने ऐसे मर्सी लिख दिया, आप अपने भाषा में लिखिए और इसका मतलब भी लिखिए कि करुणा है ना, दया, उसे मर्सी कहते हैं, तो उसे आप लोग क्या कहते हैं वो आप लोग लिख लीजिए। तो आप लोग डिसाइड करेंगे कि इंपॉर्टेंट वर्ड कौन कौन सा है। वैसे इसमें था, ऐसे नहीं बोलूँगा कि बिल्कुल भी नहीं था। जैसे हमने यहाँ पे देखा, ये देखिए हमने देखा ना यहाँ पे क्या देखा हमने, यहाँ पे विमशिकली है ना, विमशिकली का मतलब आपको बताया था कि मनमर्जी से, सैफरॉन वॉलनट हो सकता है बहुत से लोगों को ये भी नहीं पता हो, है ना। यहाँ पर रीऑर्गेनाइज हो सकता है बहुत से लोगों को नहीं पता हो। ऐसे और भी बहुत सारे नए नए वर्ड्स भी होते हैं जो बहुत से लोगों को नहीं पता होते। तो ये आप लोग क्या कीजिए, ये हमने अब्जर्ड देखा, ये अब्जर्ड बेतुका कहाँ पे था, ये अब्जर्ड, ये भी नया वर्ड है, है ना, मुझे ऐसा लगता है। तो ये सब आप लोग डिसाइड कीजिए कौन सा क्या है। और यदि पढ़ाने का तरीका पसंद आया हो और कुछ भी समझ आता हो, इतने आप समझ लीजिए एक ही story में गिन नहीं पाओगे आप, मेरे ख्याल सौ से ज़्यादा, सौ क्या दो सौ तीन सौ आपको यहाँ पे वर्ड्स के मीनिंग मिल गए। हाँ, इसमें बहुत सारे पुराने हैं, बहुत सारे नए हैं, लेकिन हर बार प्रैक्टिस तो हो रही है। तो इस प्रकार से story में बहुत ही अच्छी तरीके से आपको इसकी प्रैक्टिस करवाता हूँ। ऐसे नहीं कि पास्ट का है तो पास्ट का ही हो रहा है, मैं आपको उसका फर्स्ट फॉर्म भी बताता हूँ। प्रेजेंट, यदि पास्ट परफेक्ट tense का बात आया तो प्रेजेंट परफेक्ट tense में क्या होगा ये भी आपको बताता हूँ। हैड टू का यूज़ बताया था तो मैंने आपको साथ में हैव टू, हैज़ टू और फ्यूचर विल हैव टू का भी यूज़ बताया। तो ऐसे नहीं कि आप पास्ट पढ़ो तो मैं बाकी को छोड़ दूँ, हर एक चीज़ क्लियर करते हुए चलते हैं। तो इतने डिटेल में पढ़ते हैं, इसलिए आप चैनल को प्लीज़ लाइक कर देंगे। और यदि पहले से लाइक कर चुके हैं तो कमेंट जरूर करें कि आपको क्या अच्छा लगा, क्या सीखने को मिला, कुछ समझ आ रहा है कि नहीं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे। इसका भी पीडीएफ मैं टेलीग्राम में दे दूंगा, VISHNU ATP सर्च करेंगे टेलीग्राम ज्वाइन कर लेंगे, वहाँ पे फ्री में सभी पीडीएफ पहले भी दिया है, इसका पीडीएफ भी दे दूंगा, आप लोग फिर से translation करके देख लेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।